मामला नाजुक मिजाज का है या नाजुक सियासत का है क्या? चिराग पासवान रह रह के गुस्से में क्यों आ जाते हैं? कल एक आपात बैठक है, कार्यकारिणी का नाम दिया गया है। बहुत सारे मुद्दे पर तय होना है कि चिराग पासवान क्या करने वाले हैं। आधिकारिक तौर पर तो यही है कि जो उनकी रैली है नवंबर के महीने में, उसके लिए विचार मंथन होना है। लेकिन अंदर खाने खबर बहुत सारी है जिसको हम आपको अंदर की बात में बताएंगे और अंदर की बात में भी हम चर्चा करेंगे कि कैसे Prashant Kishor ने रामगढ़ यानी घर में घुसकर जगदा बाबू को ललकार दिया है। तो घर में घुसकर जो ललकार हुई है, अब जगदा बाबू देखिए उसका क्या जवाब देते हैं Prashant Kishor का। लेकिन शुरुआत हम करते हैं चिराग पासवान से। उनके पार्टी की कल एक बड़ी बैठक पटना में होने वाली है। उस बैठक में चिराग पासवान अपने सहयोगी दलों को यानी एनडीए में जो उनके सहयोगी हैं, साफ-साफ संदेशा देने वाले हैं कि चिराग को हल्के में मत लीजिए। चिराग को अगर आप हल्के में लीजिएगा तो चिराग एनडीए में आग भी लगा सकता है। चिराग में वो ताकत है। तो कल एक बड़ा फैसला चिराग पासवान को करना है। तमाम तैयारियां हो रही है इस बड़ी बैठक के लिए और जो अंदर खाने सोर्स हैं वो यही बता रहे हैं कि दो तीन चीज़ें हैं जिससे चिराग पासवान नाराज चल रहे हैं। देखिए, पहले तो झारखंड में उनको कट्टू साइज किया गया, एक ही सीट दी गई, मांग ज़्यादा की थी। चिराग पासवान ने समझिए कि कहते हैं ना कि वो एकदम चुप हो गए, विष का प्याला पी लिया उन्होंने झारखंड में। लेकिन जब बात आ जाती है कोटा में कोटा की, जिस तरह से हरियाणा सरकार ने कोटा में कोटा लागू कर दिया, चिराग पासवान बेहद नाराज हैं। साफ साफ बोल रहे हैं कि ये होना नहीं चाहिए था कोटा में कोटा, लेकिन हो गया। अब डर क्या है चिराग पासवान को? डर है कि कहीं बिहार में ये लागू हो गया, नीतीश कुमार जिसकी पहल कर रहे हैं, जिसकी तैयारी कर रहे हैं, अगर कोटा में कोटा बिहार में हो गया तब फिर चिराग पासवान की राजनीति सियासत कैसे चलेगी। इसीलिए हमने कहा कि नाजुक मिजाज है या नाजुक सियासत है। तलवार की धार पर चिराग पासवान की सियासत इस समय बिहार में है। कोटा में कोटा अगर नीतीश सरकार लागू कर देती है तो इसका कितना बड़ा नुकसान होगा, इसकी कल्पना आप कर सकते हैं। दलित महादलित इसका उदाहरण सामने सामने लोगों को दिखता है।
तो अंदर की बात में ये समझिए कि कल जो फैसले चिराग पासवान लेने वाले हैं, उसी लाइन पर लोजपा बिहार में अपनी सियासत को आगे बढ़ाएगी। बिहार में चार सीटों पर बाई इलेक्शन है और उस बाई इलेक्शन में पासवान वोटर की एक अहम भूमिका होने जा रही है। चाहे मामला वो रामगढ़ का हो, चाहे वो मामला तरारी का हो या फिर इमामगंज का हो, पासवान वोटर ठीक ठाक संख्या में है और सबकी नज़रें इसके लिए चिराग पासवान पर लाके टिक गई है। लेकिन जीतन राम मांझी और चिराग पासवान के बीच जो जंग छिड़ी है, खासकर कोटा में कोटा को लेकर, तो लगता नहीं कि चिराग पासवान इमामगंज में उस बड़े दिल के साथ जाएंगे जिसकी उम्मीद जीतन राम मांझी या एनडीए के बड़े नेता कर रहे हैं। लेकिन एनडीए में है, जाना मजबूरी है, तो नॉमिनेशन में तो जाएंगे ही जाएंगे। लेकिन क्या दिल से सपोर्ट भी होगा? अरुण भारती ने कल ही कहा कि जीतन राम मांझी को तो अपने घर में ही कोटा में कोटा लागू करना चाहिए, जैसे ही दीपा मांझी को टिकट मिल गया। तो एक खुंदक है चिराग पासवान के दिल में बिहार को लेकर। कोटा में कोटा ये एक ऐसा सवाल है जो चिराग पासवान की पूरी पार्टी को डरा रही है और इसी डर का एक जवाब कल की बैठक में चिराग पासवान देना चाहते हैं। एक अल्टीमेटम, एक चेतावनी, एक सलाह भी दे सकते हैं कि आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो इसका जवाब तो कल ही मिलेगा, क्योंकि कल एक बड़ी बैठक है। लेकिन उससे भी बड़ी बात आइए, चलिए रामगढ़, जहां पर Prashant Kishor ने सीधा सीधा ललकारा है जगदा बाबू को, उन्हीं के घर में घुस के ललकार दिया कि आप लिख के रख लीजिए, नोट करके रख लीजिए, चुनावी रणनीतिकार Prashant Kishor बोल रहा है कि आरजेडी का प्रत्याशी रामगढ़ में तीसरे नंबर पर रहेगा। तीसरे नंबर पर, एकदम सही सुना, यही बात Prashant Kishor ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में की। उन्होंने कहा दुनिया भर के लोग हमसे चुनाव प्रबंधन के बारे में सलाह करते हैं, मशवरा करते हैं, तो हमारी जो अपनी राय है और मेरा जो अध्ययन है वो अध्ययन ये बताता है कि आरजेडी का उम्मीदवार रामगढ़ में तीसरे नंबर पर होगा। यानी जगदा बाबू के बेटे, उनकी जीती हुई सीट जो सुधाकर सिंह जीतते हैं, वहां पर तीसरे नंबर पर पहुंचेंगे अजीत सिंह। तो जगदा बाबू क्या चेहरा दिखाएंगे रामगढ़ में और क्या चेहरा दिखाएंगे लालू प्रसाद और तेजस्वी यादव को, कि जब अपने घर में ही तीसरे नंबर पर हैं तो फिर आगे की लड़ाई क्या होगी, इसका तो भगवान ही मालिक है। खैर, ये Prashant Kishor का अपना दावा है, आकलन है, क्योंकि चुनावी रणनीतिकार हैं तो आकलन करते करते हैं, लेकिन वोटर लिस्ट देखना भूल गए थे। लेकिन अब कह रहे हैं कि बालू माफिया, शराब माफिया हमारे कैंडिडेट को चुनाव लड़ने से रोक रहा है। हम कानूनी लड़ाई लड़ रहे हैं, एट ए फॉर का फॉर्म भर दिया है हमने, देखिए चुनाव आयोग क्या फैसला लेता है। लेकिन आम राय यही है कि एक चूक Prashant Kishor से हो गई, वोटर लिस्ट जरूर चेक होना चाहिए था और जो नियम है चुनाव आयोग का वो तो सब पे लागू है, इसमें कोई पक्षपात वाली बात है ही नहीं। तारिक अनवर वाले मामले में भी यही हुआ था। तारिक अनवर जब यहाँ पर विधान परिषद का चुनाव लड़ने आए थे तो उनका भी नाम जो है नहीं था, तो समीर बाबू का भाग्य जगा तो तारिक अनवर की जगह पर समीर बाबू एमएलसी बना दिए गए। तो वही कहानी करीब करीब यहाँ भी है एसके सिंह के साथ। हालांकि Prashant Kishor की बात आप सुन ही रहे हैं कि बालू माफिया, शराब माफिया, तमाम माफिया लगे हुए हैं कि Prashant Kishor का इतना साफ सुथरा कैंडिडेट चुनाव मैदान पर नहीं उतरे। तो आखिर अंदर की बात में इतना समझिए कि अगर Prashant Kishor ये दावा कर रहे हैं कि तीसरे नंबर पर वहाँ रहेगा आरजेडी का प्रत्याशी, तो इसका मतलब है कि बीजेपी और बीएसपी के बीच एक कड़ा मुकाबला रामगढ़ में होने जा रहा है। अशोक सिंह और पिंटू यादव दोनों मजबूत कैंडिडेट, दोनों की तैयारी और बड़े-बड़े दलों से मायावती का अपना प्रभाव, पैंतीस हजार जो वोट है, कहा यही जा रहा है कि वो मायावती के इशारे पर वो वोट नाचती है। तो अगर पूरा का पूरा सपोर्ट अगर पिंटू यादव के साथ गया तो इसका मतलब है कि यादव वोट में भी सेंधमारी होगी और जो मायावती का वोट अगर टर्न होता है तो स्वाभाविक है तीसरे नंबर पर अजीत सिंह को आना ही पड़ेगा। यही आकलन समझा रहे हैं Prashant Kishor. देखिए कितनी बात होती है नहीं होती है तो तेईस नवंबर को पता चलेगा, लेकिन इतना तय है कि रामगढ़ के सियासी पारे को Prashant Kishor ने आज गरमा दिया, जिस तरह से ललकारा है। तो जवाब तो अब सुधाकर सिंह और जगदा बाबू देंगे ही, क्योंकि सुधाकर सिंह ने खुद कमान संभाल के रखी है इस चुनाव के लिए, बाई इलेक्शन के लिए, चूंकि वही विधायक थे। देखिए, जब ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी नहीं हुआ था कैंडिडेट का, तो सोशल मीडिया पोस्ट पर सुधाकर सिंह ने अजीत सिंह का नाम बताया, कब नॉमिनेशन करना है ये भी बता दिया। तो मतलब साफ है कि सुधाकर सिंह ने भी इसको एक प्रतिष्ठा की लड़ाई के रूप में देखा है और अपनी जो तैयारी वो कर रहे हैं वो उसी लिहाज से कर रहे हैं कि उस सीट को रिटेन करना है किसी भी हाल में, और अपने विरोधियों को ये जवाब देना है कि रामगढ़ जगदा बाबू का है, सुधाकर सिंह का है, किसी की सेंधमारी उसमें नहीं हो सकती है। तो अंदर की बात में आज के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Capital TV Bihar. आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।